हेलो वेलकम स्टूडेंट हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। टॉपिक है कौन सा? Straight line eleventh science का और कॉमर्स का। का भी हम IMP questions सॉल्व करने टॉपिक हमारा straight line वीडियो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो। प्लेलिस्ट के। फर्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। देखो फर्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दिया है? What is the slope of the line whose inclinations are हमें इंक्लिनेशंस यानी वैल्यूज ऑफ थीटा तो हम थीटा स्लोप कैसे फाइंड आउट करते हैं? M is equals to tan theta theta हमें कितना दिया है? टैन थर्टी टैन थर्टी कितना रहता है? इसका फर्स्ट इक्वेशन का स्लोप हो गया m is equals to one root three इसी तरह से ये सेकेंड देखो m is equals to tan theta tan theta कितना? थीटा दिया है हमें सिक्सटी तो टैन सिक्सटी कितना है? रूट थ्री ठीक है, इसका सेकेंड वैल्यू फाइंड आउट आपके लिए होमवर्क के लिए क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर कमेंट बॉक्स में आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन दिया है हमें what is the slope of the line whose passes through the point. ये पॉइंट आपको दिया है। पहला पॉइंट है एक्स वन वाई वन, दूसरा पॉइंट दिया है आपको एक्स टू वाई टू। दो पॉइंट दिया है तो हम स्लोप का इक्वेशन लेते हैं y two minus y one upon minus x one. ये हमारा फार्मूला है। वाई टू कितना इधर थ्री है, माइनस वाई वन क्या है माइनस वन, माइनस प्लस कर डिवाइड्स एक्स टू कितना है फोर है, तो फोर माइनस एक्स वन कितना है two, right. Four three plus one होगा फोर, डिवाइड्स फोर माइनस टू कितना टू, और फोर बाई टू कैंसिल कर लिया, वैल्यूज की टू। जैसे एम इज इक्वल्स टू कितना आएगा इधर तो टू आएगा। कब आएगा ये? जब आपको दो पॉइंट दिया, ठीक है। और एक क्वेश्चन हम इसी तरह से सॉल्व कर लेंगे। क्या है ये? पहला point x one y one है, दूसरा point x two y two है। मैंने अभी पॉइंट आपको बोल दिया था y two minus y one करना है। वाई टू कितना है सेवन, वाई वन कितना है थ्री, डिवाइड्स एक्स टू कितना है फाइव, माइनस वन कितना है माइनस टू है, माइनस माइनस प्लस टू कर, सेवन माइनस थ्री किया तो फोर, और फाइव प्लस टू हुआ वैल्यू सेवन, तो काट नहीं सकते तो इसका m is equals to slope हो गया।
तरह से हम फाइंड आउट स्लोप लाइन पासिंग। आपको होमवर्क के लिए कुछ क्वेश्चन को आंसर देना है। What is the slope, question number third और फोर से इसका आपको स्लोप बताना है, स्लोप बताना है। आप ओनली कितना लिखना है, एम का लिखना है। कमेंट बॉक्स में इसी का भी आंसर आप देखो। इस टाइप का क्वेश्चन आपको थ्री मार्क्स के लिए आएगा। क्या क्या पूछा है देखो। फर्स्ट वैल्यूज़ है, क्या है first values, find slope, x intercept and y intercept. तो पहले क्या करेंगे हम इसको जनरल इक्वेशन से कंपेयर करेंगे, यानी a x plus b y plus c is equals to zero लिखना। तो ए इज इक्वल्स टू कितना होगा, टू होगा, बी इज इक्वल्स टू कितना होगा, थ्री होगा, सी इज इक्वल्स टू कितना होगा, माइनस सिक्स होगा, राइट। तो पहले हमें क्या फाइंड आउट करना है, स्लोप, यानी values of m find out करना है। कितना रहता है इक्वेशन हमारा, बी रहता है, माइनस ये कितना है, टू है, और बी कितना है, थ्री। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट। नहीं लिखा तो आपको वन मार्क्स। इस तरह से हम सेकेंड देखेंगे। सेकेंड हमें क्या बोला, एक्स इंटरसेप्ट बोला। एक्स इंटरसेप्ट वैल्यूज क्या रहता है, इंटरसेप्ट क्या रहता है उसका इक्वेशन, माइनस सी बाय ए रहता है। माइनस सी, सी कितना है, माइनस सिक्स, माइनस माइनस में प्लस कर दो, डिवाइड सी ए है तो ए का values two, six by two कितना होगा, एक्स इंटरसेप्ट आया थ्री। इसी तरह से वाई इंटरसेप्ट देखो, वाई इंटरसेप्ट क्या फार्मूला है, माइनस सी बाई बी, यानी माइनस माइनस प्लस सिक्स बार आए, डिवाइड्स कितना है, बी का वैल्यूज थ्री है, का वैल्यूज क्या आएगा टू, यानी six by three is equal y intercept हुआ, एक्स इंटरसेप्ट और स्लोप भी हो गई। इसी तरह से आपको इसका स्लोप फाइंड आउट करना है। फर्स्ट यानी values of m find out करना है, सेकेंड है एक्स इंटरसेप्ट्स और थर्ड है वाई इंटरसेप्ट। इसी का भी आंसर आपको होमवर्क के लिए है, कमेंट बॉक्स में इसका भी आंसर आपको देना है। एक्स इंटरसेप्ट, वाई इंटरसेप्ट्स और स्लोप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा अलग दिया है आपको, देखो क्या दिया है, देखो Obtain the equation of the line, equation of the line obtain करना है पैरेलल टू एक्स एक्सिस, यानी एक्स एक्सिस वाई एक्सिस वो क्या है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस है। एक्स एक्सिस को वैल्यूज कैसी है, वो पैरेलल है। तो इधर हम पैरेलल निकालेंगे एक्स एक्सिस को। कितना दिया है हमें वैल्यूज़, हमें वैल्यूज़ कितना दिया है, at a distance five units from the above, above दिया है y is equals five, ये इसका इक्वेशन, ठीक है, y इक्वल्स टू फाइव। अभी दूसरा है पैरेलल टू, पैरेलल टू इधर ले लो अभी y axis and at a distance of four units ले लो, parallel to x axis, parallel to y axis, distance four units from the right side, यानी पैरेलल वाई एक्सिस को तो पैरेलल होना चाहिए। ये राइट साइड है हमारा, ये लेफ्ट साइड। राइट साइड को हमें कितना डिस्टेंस लेना है, तो फोर यूनिट्स लेना है। एक्स इज इक्वल्स टू ये फोर लाइन हो जाए, एक्स एक्सिस ये है, वाई एक्सिस रीजन रहता है। हमने इधर पॉइंट लिया वन थ्री थ्री हो गया फोर। इसी तरह से भी इधर भी ले लो, एक्स है ये वाई है, ये ओरिजिन हो गया जीरो, ये वैल्यूज आपको लिखना है वन टू और ये तो थ्री फोर और ये फाइव लेना है, ठीक है। इस तरह से दोनों इक्वेशन हमने सॉल्व कर लिया। और कुछ क्वेश्चन है कि देखो नेक्स्ट है थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है locus का, इक्वेशन ऑफ locus हमें करना है, फाइंड द इक्वेशन ऑफ, ठीक है। हमें दिया है value such that P A is equals to P B, यानी पी का वैल्यू हमें लेना है कॉमा वन, ये दिया है हमें वन कॉमा थ्री और बी दिया है कॉमा वन। हम डिस्टेंस फार्मूला कैसे लेते हैं, इसका सॉल्यूशन पहले हम इसका स्क्वायर करेंगे, पी ए का स्क्वायर और पी, पी ए का स्क्वायर और पी स्क्वायर, मैंने स्क्वायर कर लिया तो इस ब्रैकेट रूट लिखने की आपको नहीं है। तो ये वैल्यूज होगा एक्स टू वाई टू, ये वैल्यूज है एक्स वन वाई वन। पहले हम लिखेंगे x two minus x one, x minus one, x minus one का स्क्वायर प्लस वाई टू कितना है तो वाई है, वाई माइनस थ्री का स्क्वायर। इसी तरह से इधर भी एक्स वन वाई वन ही लेना है, इधर सेम वैल्यू आएगा एक्स माइनस टू का स्क्वायर और प्लस वाई माइनस वन।
अभी a माइनस बी का स्क्वायर आपको फाइंड करना है। हम लिखते एक्स स्क्वायर माइनस दिया है तो माइनस टू इंटू वन तो टू एक्स आएगा और प्लस वन का स्क्वायर। ऐसे ही सेम वाई का square y square minus two into इधर थ्री है तो सिक्स वाई लिखेंगे और थ्री का स्क्वायर आएगा नाइन। इसी तरह से x माइनस टू का स्क्वायर है तो x square minus two into two four x और टू का स्क्वायर, और y माइनस वन है वाई स्क्वायर माइनस वाई। क्या क्या कटता है ये देखो, फिर x square x square cancel हो जाए, y square y square, a one a one भी कट जाएगा, ये कैंसिल होता है। देखो अभी ये टू एक्स है माइनस टू एक्स क्या बच गया इधर माइनस सिक्स और प्लस नाइन, ये माइनस फोर एक्स इधर आया तो प्लस फोर एक्स होगा और प्लस फोर है तो इधर आए तो माइनस फोर होगा, माइनस टू वाई है तो वाई, थोड़ा सा हम सिंप्लीफाई कर लेंगे। ये फोर है और ये minus two, four minus two यानी टू एक्स ही हो। इधर माइनस सिक्स वाई है और इधर plus two y, minus six plus two आएगा माइनस, और nine minus five, nine minus four किया तो प्लस फाइव आएगा। तो बोलेंगे हम required equation of, required equation of, ठीक है। इस तरह से आपको ये वैल्यू लेके सॉल्व करना, ठीक है। मैं एक और क्वेश्चन आपको सॉल्व करने के लिए, ये है होमवर्क का क्वेश्चन। आपको पॉइंट ये दिया है, पॉइंट बी दिया है, आपको equation of locus find out करना है। बट फिर क्या बोला है, which is equidistance from A B बोला है, यानी ये इज इक्वल्स टू पी आपको करना है, बाद में उसका स्क्वायर ही कर। जब हमने सॉल्व किया था वाले क्वेश्चन में, इसी तरह से एक क्वेश्चन भी वीडियो आपको समझ में आ रहा है, पहले सब्सक्राइब करो चैनल को, के साथ हर एक वीडियो को लाइक करो, बच्चों के साथ शेयर करो। ठीक है, थैंक यू।